देश के दिल से modi. जी हां, प्रधानमंत्री modi ने Sagar में चुनावी सभा को संबोधित कर दिया है। अब वो हरदा जाएंगे बैतूल। जी हां, pm modi का 20 दिन में एमपी का ये पांचवा दौरा है। pm modi ने Sagar में जनसभा की और फिर pm modi हरदा के लिए रवाना हो गए। Sagar के बरतूमा में सभा को संबोधित करते हुए कहा कि देश हो या Madhya Pradesh, विकास तभी आया जब Congress गई और बीजेपी आई। पीएम ने कहा कि मुझे 400 पार चाहिए क्योंकि मुझे दलितों के आरक्षण की रक्षा करनी है, मुझे आदिवासियों के आरक्षण की रक्षा करनी है। और pm modi ने जनता को याद दिलाया कि Madhya Pradesh में बीजेपी सरकार के दौरान केन बेतवा लिंक परियोजना का ऐतिहासिक काम हुआ है। पीएम ने कहा कि Congress के समय में एमपी की पहचान बीमारू राज्य थी, लेकिन Madhya Pradesh ने इसको, Madhya Pradesh में बीजेपी ने इसको बदला है।
विकास तभी आया जब Congress गई और भाजपा आई। देश हो या Madhya Pradesh, विकास तभी आया जब Congress गई और भाजपा आई। देश हो या Madhya Pradesh, विकास तभी आया जब Congress गई और भाजपा आई। Congress के समय में एमपी की पहचान बीमारू राज्य की थी। आज वही Madhya Pradesh बीजेपी सरकार में विकास की नई ऊंचाइयां छू रहा है। Congress ने बरसों पहले ही धर्म के आधार पर आरक्षण का खतरनाक संकल्प लिया था। वो साल दर साल अपने इस संकल्प को पूरा करने के लिए भांति भांति के हथकंडे अपना रहे हैं। देशवासियों की आंखों में धूल झोंक करके ये अपना खेल खेल रहे हैं। ओबीसी वर्ग की सबसे बड़ी दुश्मन है Congress, जिसने ओबीसी से उनका हक छीन लिया है।
Congress ने सामाजिक न्याय की हत्या की है। Congress ने संविधान की भावना को ठोकर पहुंचाई है। Congress ने बाबा साहब का घोर अपमान किया।
तो pm modi आज भोपाल आ रहे हैं, इसको लेकर राजधानी में सभी तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। भोपाल में pm modi का एक किलोमीटर का भव्य मेगा रोड शो होगा। रोड शो तक का पूरा एरिया भगवामय हो चुका है। भोपाल से बीजेपी के प्रत्याशी आलोक शर्मा ने पीएम के दौरे को लेकर Vistaar News से खास बातचीत की है, सुनिए आप।
बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद है भाजपा प्रत्याशी आलोक शर्मा जी। आलोक शर्मा जी, ये बताइए कि सर प्रधानमंत्री Narendra Modi आ रहे हैं, तैयारियां तो हमने देख ली, आपकी नज़र से क्या खास तैयारी?
प्रधानमंत्री आदरणीय श्री Narendra Modi जी दूरदृष्टा हैं, युगदृष्टा हैं और उन्होंने अपने कार्यकाल में भारत का सम्मान विश्व में बढ़ाया है। आज वे हमारे भोपाल में, हम सबके भोपाल में, राजा भोज की नगरी में भोपाल आ रहे हैं। भोपाल की जनता जनार्दन उनका पलक पावड़े बिछा के स्वागत करेगी, वंदन करेगी, अभिनंदन करेगी। भारतीय जनता पार्टी का एक एक कार्यकर्ता अपने लाडले नेता का, अपने देश के यशस्वी प्रधानमंत्री का स्वागत करने के लिए पूरी मेहनत के साथ, पूरे परिश्रम के साथ जुटा हुआ है। समाज के अलग-अलग मंच बन रहे हैं, अन्य संगठनों के भी मंच बन रहे हैं। पूरा भोपाल आतुर है कि वे किस प्रकार से अपने लाडले प्रधानमंत्री की अगवानी करें, क्योंकि भोपाल की एक गौरवशाली संस्कृति रही है, भोपाल की एक गौरवशाली परंपरा रही है। उस परंपरा को ध्यान में रखकर आदरणीय प्रधानमंत्री Narendra Modi जी का आज राजा भोज की नगरी भोपाल के न्यू मार्केट रोशनपुरा क्षेत्र में भव्य स्वागत होगा।
तो हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी भोपाल से आलोक शर्मा जी मौजूद थे। आज प्रधानमंत्री Narendra Modi का रोड शो होने वाला है। रोड शो को लेकर हमने बातचीत की। उन्होंने कहा कि भोपाल की जनता में काफ़ी उत्साह है और भोपाल की जनता प्रधानमंत्री Narendra Modi के स्वागत के लिए तैयार है। कैमरा पर्सन नागेंद्र के साथ सूरज तिवारी, Vistaar News.
तो pm modi के मेगा रोड शो को लेकर तैयारियां पूरी हैं, लेकिन तैयारियां कैसी हों उसे जानने के लिए सीधे हम लोग करेंगे हमारे सहयोगी सूरज तिवारी हमारे साथ जुड़े हैं लाइव। सूरज, बताएं जरा राजधानी भोपाल में कैसे होगा pm modi का स्वागत, दिखाएं तस्वीरें, बताएं।
जी सुमित, दरअसल सूरज तिवारी हमारे सहयोगी आने वाले थे, लेकिन भारत सूरज के हाथों में माइक थमा दी गई है सुमित, तो मैं थोड़ा आपको सही करूंगा, लेकिन तस्वीरें आपको जरा हम दिखाते हैं सुमित। क्या है कि अक्सर जब दिन के समय में Narendra Modi का रोड शो होता है, लगभग शाम के छह बजे सात बजे यहाँ आने की संभावना Narendra Modi की, लेकिन तैयारियां दिन से शुरू हो गई है। धूप बहुत तेज है, लेकिन modi की चमक और modi का तेज इतना ज्यादा प्रबल हो जाता है इस धूप पर कि जनता जो है वो अभी से ही आना शुरू हो गई है, लोगों का तांता लगना शुरू हो गया है। तैयारियां आप इस लिहाज से देखिए कि आपको जहां दूर तक कैमरे की नजर जा रही होगी, नागेंद्र हमारे सहयोगी आपको दिखा रहे होंगे, अलग अलग पोस्टर्स आपको दिख रहे होंगे, अलग अलग मंच बने हुए दिख रहे होंगे, आपको दिख रहा होगा। आप ये दिखाएं जरा नागेंद्र, लायंस क्लब की तरफ से यहाँ एक मंच लगाया गया है, रोटरी क्लब की तरफ से एक मंच लगाया गया है। ये देखिए बैरिकेडिंग भी उस तरीके से की गई है कि इसके ये जो बीच का रास्ता यही रोड शो होना और इसके उस पार जो है सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। ये जो तमाम मंच बनाए गए हैं, इन्हीं मंच पर अलग अलग सांस्कृतिक कार्यक्रम होने हैं सुमित।
हम्म।
अलग अलग रंग आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, Madhya Pradesh के रंग अलग अलग मिलेंगे, भोपाल के अलग अलग रंग देखने को मिलेंगे। करुणा धाम आश्रम के तरफ से स्वागत किया जाना है, उसका मंच आपको दिख रहा होगा। सराफा एसोसिएशन का मंच दिख रहा होगा। ये बैंड श्री गणेश बैंड जो है, क्योंकि हमने इससे पहले जबलपुर में भी देखा है, अलग अलग बैंड जो थे वहां पर परफॉर्मेंस देने के लिए आए थे, अलग अलग तरीके से जो है वहां पर लोक नृत्य किया जा रहा था। तो एक तरीके का उत्साह जो है, जो अभी से आपको लगभग तीन से चार घंटे के बाद इसी सड़कों पर देखने को मिलेगा सुमित, उसकी तैयारियां अभी से शुरू हो गई है और अंतिम रूप में पहुंच रही है।
हम्म।
सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए जा रहे हैं। आप दिखाएं जरा नागेंद्र, पुलिस बल जो है सुबह से ही यहाँ पर तैनात है और अभी हमने कुछ देर पहले यहाँ पर देखा था, एक तरीके का आप समझ लीजिए कि वो फ्लैग मार्च जैसा ही था कि पुलिस बल जो है यहाँ से निकली थी।
हम्म। तो निश्चित तौर पर चप्पे चप्पे पर पुलिस का पहरा है, पूरा भोपाल भगवा मय है स्वागत के लिए प्रधानमंत्री मोदी के लिए, और तैयारियां लगभग पूरी हैं।
सुरक्षा के इंतजामों को जो है।
भारत सूरज दो बता रहे हैं मौके से कि क्या कुछ तैयारियां हैं। भारत, बहुत शुक्रिया आपका जुड़ने के लिए, तमाम बातचीत के लिए आपका बहुत धन्यवाद।